नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मैंने होमगार्ड से रिलेटेड लगभग दो वीडियो यूट्यूब पर पहले ही अपलोड कर चुका हूं। ये मेरी होमगार्ड से संबंधित तीसरी वीडियो है। तो दोस्तों, उन दोनों वीडियो पर जो कमेंट कॉमन है मैं वो आपसे शेयर करूंगा और उनके जवाब दूंगा कि कौन-कौन से कमेंट ज़्यादा आ रहे हैं। तो बहुत से जो अभ्यर्थी हैं वो ये पूछ रहे हैं कि हम चरित्र प्रमाण पत्र कहाँ से बनवाएं। कोई कह रहा है स्कूल से बनवाएं, कोई कॉलेज से कह रहा है। तो दोस्तों, बात ऐसी है कि आपका चरित्र प्रमाण पत्र आप जिस वार्ड में, जिस शहर में आप रहते हैं और जिस वार्ड में रहते हैं, उस वार्ड के वार्ड पार्षद के द्वारा आपका चरित्र प्रमाण पत्र बनाया जाएगा। अगर आप गांव से आते हैं तो आपका चरित्र प्रमाण पत्र सरपंच द्वारा बनाया जाएगा। ये बात आप क्लियर कर लें। फिर पूछते हैं कि चरित्र प्रमाण पत्र कितने चाहिए। तो दोस्तों, आप चरित्र प्रमाण पत्र एक भी लेंगे तो भी चलेगा, यानी कि एक बनवाएंगे तो भी चलेगा, दो बनवाएंगे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आप पचास बना लें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। और चरित्र प्रमाण पत्र का जो फॉर्म है वो किसी भी बुक स्टोर की दुकान से आपको मिल जाएगा। दो रुपये का फॉर्म आता है, उस पर आपको आपका नाम लिखना है, पार्षद अपनी मोहर लगाएगा और अपने हस्ताक्षर करेगा, तो वो आपका चरित्र प्रमाण पत्र तैयार है। आगे बात की जाए दोस्तों, कुछ लोगों के एडमिट कार्ड नहीं आ रहे, तो पूछ रहे हैं कि हमारे एडमिट कार्ड नहीं आ रहे। तो दोस्तों, आप किसी को भी चिंता करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आपके एडमिट कार्ड सही समय पर आपके फ़ोन में मैसेज के द्वारा पहुंच जाएगा। जी हाँ दोस्तों, मान लो कि आपकी भर्ती है 25 तारीख को, तो 25 तारीख से 10 दिन पहले आपके मोबाइल फ़ोन पर एसएमएस या ईमेल के द्वारा आपका एडमिट कार्ड आपके फ़ोन में आ जाएगा। उससे पहले आपका एडमिट कार्ड आप कितना भी जोर मार लो वो डाउनलोड नहीं होगा। जब जो विभाग है वही आपको एसएमएस करेगा, उसके बाद ही आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। फिर बात आती है मेडिकल सर्टिफिकेट। तो मेडिकल सर्टिफिकेट कहाँ से बनवाएं? तो दोस्तों, मेडिकल सर्टिफिकेट आप सरकारी अस्पताल से बनवाएंगे और आपका मेडिकल सर्टिफिकेट छः महीने पुराना नहीं होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, छः महीने पुराना आपका मेडिकल सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए। दूसरी बात, और बहुत से पूछते हैं कि हम गांव से आते हैं, तो दोस्तों आपको एक बात बिल्कुल बिल्कुल क्लियर कर दूं कि ये जो भर्ती है वो गांव वालों के लिए नहीं है, यानी कि जो ग्रामीण अभ्यर्थी हैं उनके लिए ये भर्ती नहीं है। उनको डायरेक्ट Document Verification के समय डायरेक्ट इस भर्ती से बाहर कर दिया जाएगा। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों मैंने जो 12 तारीख को देखा था, यानी कि 12 नवंबर को, तो दोस्तों उसमें क्या था कि उसमें जो ग्रामीण थे उनको उन्होंने लिया तो था, उनसे रनिंग करवाई थी, लेकिन लेकिन Document Verification के समय उनको बाहर कर दिया गया, क्योंकि ये भर्ती ग्रामीणों के लिए नहीं है, ये भर्ती शहरी अभ्यर्थियों के लिए है। इसीलिए ज़्यादा जोर ना मारें, आपको रनिंग करनी है तो रनिंग करके आएँ, आपको मौका मिलेगा रनिंग करने के लिए, बाकी आपका फाइनल सिलेक्शन बिल्कुल भी नहीं होगा। तो ये बात बिल्कुल क्लियर कर लें आप। और आगे बात की जाए शहरी प्रमाण पत्र की, तो दोस्तों मान लो कि आपने जिस ज़िले से फॉर्म भरा है उस ज़िले की जो आपकी तहसील है उससे आपका गांव तीन अधिकतम आठ किलोमीटर से दूर नहीं होना चाहिए। अगर तीन और आठ किलोमीटर से दूर है तो आपको शहरी प्रमाण पत्र बनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको वैसे ही बाहर कर दिया जाएगा। और शहरी प्रमाण पत्र दोस्तों बनवाकर आप क्या करेंगे, अगर आपके पास उस तहसील का मूल निवास है तो अच्छा है, नहीं है तो आपको आपको पहले प्राथमिकता नहीं दी जाएगी। पहले प्राथमिकता उन्हीं विद्यार्थियों को दी जाएगी जो उस तहसील से आते हैं। बाद में हो सकता है कि आपका नंबर आए, लेकिन पहले आपको नहीं लिया जाएगा। तो दोस्तों मुझे लगता है कि आपके सारे डाउट इस वीडियो में क्लियर हो गए हैं। तो वीडियो करते हैं यहाँ समाप्त। वीडियो अच्छी लगे तो हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद, जय हिंद।